हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे RCB versus GT Dream11 stats plus info dream11 prediction देखेंगे। मजेदार मैच होने वाला है, बेंगलोर और गुजरात का मैच तो है, बेंगलोर के लिए जीतना बेहद इंपॉर्टेंट है। और सबसे बढ़िया बात पता है क्या है, मैच चिन्नास्वामी में है, जहां लगती है रन्स के साथ। काफी देर बाद चिन्नास्वामी में मैच आया है, लेकिन 170 तो ऑलमोस्ट हर मैच में यहाँ लगा है और 200 लगने के भी पूरे चांस है क्योंकि टीम्स ही ऐसी हैं। दोस्तों मजेदार मैच होने वाला है। यहाँ देखते हैं टेलीग्राम के बारे में आप, यहाँ पे आपको मिलती है lineups, game changers and everything after toss. Audios भी भेज पाता हूँ जो आपको काफी हेल्प करेगी। सो आप क्या करेंगे, आप टेलीग्राम में जुड़ेंगे, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का। यहाँ पे आपको बता दूं, यूट्यूब पे नहीं किया सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन तो प्रेस कर लो, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन ऑन कर दो दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे आपका गिव अवे का क्वेश्चन सिंपल है। आज के दिन में जितनी वीडियोस हैं यही गिव अवे क्वेश्चन रहा था। मुंबई इंडियंस का हाईएस्ट कैचर कौन था 2022 की आईपीएल में, यानी कि पिछले साल की आईपीएल में। आपका चैनल पे सब्सक्राइब, वीडियो पे लाइक रहेगा, आंसर सही रहेगा तो जीतने का चांस रहेगा। पांच विनर चूज किए जाते हैं, 2000 विनर, यहाँ पे 2000 रुपए मिलते हैं उन पांच विनर्स को। टोटल 10,000 का गिव अवे वीडियो में रहता है। मैच है चिन्नास्वामी बेंगलोर में। पिच के बारे में नहीं पता तो बॉलर्स के लिए डर है, यहाँ पे रन्स लगते हैं लगातार, चौके छक्के लगते हैं बहुत ज्यादा। और गुजरात बेंगलोर आज तैयार है, एंटरटेनमेंट आज आपको देखने को मिलने वाला है। क्या लगता है क्या होगा आज के मैच में, आरसीबी क्वालिफाई करेगी या नहीं? बाकी एक बार हम ये बातें कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है ये देखो, 170 क्रॉस, यहां 200 क्रॉस, सिर्फ दिल्ली 151 है, बाकी सबका 170 क्रॉस है। यहाँ 170 क्रॉस, यहाँ पे 200 क्रॉस, यहाँ 180 क्रॉस, यहाँ भी 200 क्रॉस। सिर्फ वन इनिंग्स है जिसपे दिल्ली ने 170 क्रॉस नहीं किया, बाकी सबने किया है क्रॉस। 77 में से 48 विकेट फास्ट, 23 स्पिन। रन आउट का तो ज्यादा कुछ आपको लेना नहीं है, फिर भी 6 रन आउट है। ओवरऑल बहुत सिंपल कहानी, रन लगते हैं गेम में, आपको ध्यान रखना है ये चीज का। और इस ग्राउंड पे रन लगते ही हैं तो किंग कोहली का नाम कैसे ना आए पिछले मैच में, जिन्होंने शतक भी लगा डाला। 95 मैचेस, 3000 रन, 37 की एवरेज, 3 सेंचुरी इस मैदान पे, 23 हाफ सेंचुरी है। फाफ डु प्लेसी 11 मैच में 437 रन है, यहाँ पे 62 की एवरेज, 5 हाफ सेंचुरी है। अगर आप देखो मैक्सवेल 14 मैच 431, एक शतक, 3 अर्धशतक। के जी एफ जो है यहाँ पे विराट, फाफ और ग्लेन मैक्सवेल लगातार चल रहा है केजीएफ का परफॉर्मेंस यहाँ पे अगर आप देख ही रहे हो, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस निकल के आया है। दिनेश कार्तिक 28 मैच 345 रन, एक हाफ सेंचुरी। केदार जाधव की 2 हाफ सेंचुरी है 14 इनिंग्स में। साहा के 8 इनिंग्स में यहाँ पे एक शतक है, ठीक है, सीधा सीधा सेंचुरी है, ध्यान रखना। अब बाकी विकेट्स की बात करें तो 23 मैच में 19 विकेटें हर्षल, सिराज 15 में 17 विकेटें, 6 में 11 करण शर्मा, 9 में 9 मोहित शर्मा, ये शर्मा जी के लड़कों ने अच्छा किया। पार्नल 6 में 7, हार्दिक 9 में 7 और विजय कुमार वाइशक 4 में 6। वाइशक विजय कुमार वैसे मुझे कहना चाहिए। ये रहे हैं दोस्तों इसी वेन्यू के स्टैट्स, आप एक बार गौर कर सकते हो। दोस्तों दो मैचेस खेले गए हैं हेड टू हेड में और दोनों लास्ट ईयर के मैचेस हैं।
दोनों टीम बेंगलोर गुजरात एक एक जीती थी, एक मैच जीती थी बेंगलोर, एक मैच जीती थी गुजरात। कहानी अगर देखना चाहोगे दोनों हेड टू हेड मैचेस की, यहाँ बेंगलोर आठ विकेट से, यहाँ गुजरात छह विकेट से जीता, जो चेस किया वो जीता। हार्दिक पांड्या इस मैच में 62 not out, Miller चौंतीस, साहा इकतीस, राशिद 19 रन और दो विकेट भी, इसके बावजूद बेंगलोर जीता। क्यों? Virat 73, 44 Faf du Plessis, 40 not out Maxwell और एक विकेट भी, हेजलवुड दो विकेट, हसरंगा एक विकेट। अगर आप देखोगे कितना हाई स्कोरिंग मैच है और मेन खिलाड़ी चले हैं 168, 170, लेकिन 62 हार्दिक के, 73 कोहली के, 34 मिलर के, 44 फाफ के, 31 साहा के, 40 मैक्सवेल के रन्स बने थे उस मैच में और मेन खिलाड़ियों ने करे थे। यहां भी आपको रन देखने को मिले, यहां भी विराट का 58 है, 33 रन मैक्सवेल, शबाज दो विकेट, हसरंगा दो विकेट। ये वाले में तेवतिया 43 डॉट आउट 25 गेंदों में, 39 not out David Miller, इकतीस शुभमन गिल, उनतीस साहा, 20 रन साई सुदर्शन, प्रदीप सांगवान वो मैच खेले थे दो विकेट, राशिद खान एक विकेट, मोहम्मद शमी एक विकेट और अलजारी जोसेफ भी इस मैच में दोस्तों आपको बता दूं एक विकेट लेके गए थे। अब अगर आपने ये दोनों देख ही लिए तो ओवरऑल स्टैट्स जो हेड टू हेड करेंगे यही दो मैच और कुछ है ही नहीं। फॉर एग्जांपल विराट का यहाँ 73, यहाँ 58, टोटल हो गया 131, तो दो मैच में 131 रन रहेंगे, ठीक है। यही आपको अगले पेज पे देखने को मिल रहा है। विराट के दो मैच में 131, मिलर दो मैच 73, एवरेज 73 की क्यों है, एक मैच में नॉट आउट थे। यहाँ चौंतीस है मिलर के, यहाँ पे 39 नॉट आउट, टोटल हुआ 73 और उसमें भी एक मैच में नॉट आउट थे, इसलिए 73 की एवरेज। तो वही डेटा जो पिछले आपने स्लाइड पे देखा है, यहाँ आपको आसान भाषा में समराइज कर दिया गया है ताकि आप देख पाएं। अब आप देख रहे हो बेंगलोर के रिसेंट जो फॉर्म है before the start of IPL, her player का है, बॉलर्स को छोड़ के बॉलर्स अगली स्लाइड पे हैं, उनको भी देख लेते हैं। यहाँ पे आपको रिसेंट फॉर्म बॉलर्स का देखने को मिल रहा है। ऑफकोर्स केदार जाधव को यहाँ पे ऐड किया था, वो भी बल्लेबाज हैं, बॉलर नहीं है, बट उनको इस पेज पे मैंने ऐड किया था क्योंकि वो बाद में ऐड हुए थे स्क्वाड में। बाकी सबका आपने देख ही लिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे दोस्तों। यहाँ पे बेंगलोर की ये लाइनअप है। लास्ट मैच दिनेश कार्तिक नहीं खेले थे, बहुत बहुत एविडेंट था वो आ जाते हैं एज इंपैक्ट प्लेयर जरूर बल्लेबाजी करने, लेकिन उस मैच में क्या था, टॉप फोर ने ही मैच जिता दिया था। एक्चुअली विराट, फाफ, मैक्सवेल और ब्रेसवेल ने। तो कहानी ऐसी है कि ये इनकी लाइनअप रह रही है। सिराज मुझे लगता है एज बॉलर खेल रहे हैं, बाकी बतौर बल्लेबाजी करने दिनेश कार्तिक आते हैं इंपैक्ट के तौर पर। पिछले मैच में ये हुआ नहीं, बट होता यही 99%। अब हम आगे बढ़े अगर तो आपको देखने को मिलेगा यार, क्योंकि इनके लिए ना विकेट कीपिंग अब अनुज रावत कर रहे हैं, दिनेश कार्तिक नहीं। आपको स्कोरिंग में देखने को मिलेगा यार, फाफ ने तो फैब्यूलस वाला काम किया है, 73, 23, 79 नॉट आउट, 22, 62, 84, 62, 17, 44, 45, 65, 55, 71। अरे यार फाफ तो क्या खेले है, लोएस्ट स्कोर ऑफ 17। वाह, यहाँ पे आप देखोगे काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन विराट बयासी नवाद इक्कीस, इकसठ, पचास, छह, फिफ्टी नाइन, जीरो, चौवन, इकतीस, पचपन, एक, अठारह और सौ। तो दो तीन मैच में फेल हुआ है, लेकिन इनका लास्ट मैच में सौ आया, पचास, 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 छह देखने को मिली है इस आईपीएल में। यहाँ 82, 61, 50, 59, 54, 55 और शतक भी। तो फाफ के अलावा विराट भी बढ़िया खेले हैं, महिपाल लोमरोड डिसेंट ही खेले हैं, ठीक है, एक चौवन जरूर आया है उनका। मैक्सवेल ने बढ़िया खेला है, सपोर्ट किया जब जब अच्छा जरूरत पड़ा है, 59, 76, 77, 68। पहले बल्लेबाजी करते हुए बहुत बढ़िया खेले हैं मैक्सवेल जब जब आरसीबी की पहले बल्लेबाजी है। यहाँ पे ब्रेसवेल भी है, 9 not out, 4 not out. Anuj Rawat 29 नाबाद यहाँ पे आपको देखने को मिला, एक ही अच्छा स्कोर किया है। लेकिन शाहबाज अहमद बल्ले से कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन बॉलिंग अच्छी है, लास्ट ईयर काफी अच्छा काम किया था। हर्षल, वेन पार्नेल, इवन आपको मैं बता दूं स्कोरिंग में नहीं दिख रहा, लेकिन ये तीनों पास बल्लेबाजी की एबिलिटी है। करण शर्मा भी रन लगा सकते हैं। सो इतनी डीप बल्लेबाजी है इस टीम की। यदि मैं आपको बता रहा हूं दिनेश कार्तिक इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आ सकते हैं सिराज की जगह, मतलब करण शर्मा एक्चुअली नंबर 11 हो गए क्योंकि दिनेश कार्तिक बीच में आ जाएंगे। भैया आरसीबी जैसी डीप बल्लेबाजी किसी टीम की नहीं है इस आईपीएल में। वेरी गुड टीम, इसीलिए मैं हैरान होता हूं ये कैसे हारते हैं जब भी हारते हैं, इतनी स्ट्रॉन्ग टीम है। बाकी इनकी बॉलिंग देखो, लास्ट मैच में ब्रेसवेल ने आके ओवर किए, अगर आप देखोगे थोड़ी लकी विकेट्स मिली, लेकिन विकेट्स मिली तो मिली भैया। दो ओवर किए थे, आए थे लेफ्ट हैंडर को आउट करने, करके चले गए, साथ में राइट हैंडर को भी, अभिषेक शर्मा लेफ्टी के साथ त्रिपाठी को भी, ठीक है। दो ओवर इन्होंने किए, हेजलवुड खेले नहीं है, पार्नेल खेल रहे हैं। शबाज ने भी तीन ओवर किए थे। लेफ्ट आर्म स्पिन हमने बात करी थी, सनराइजर्स के आगे इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि उनकी बल्लेबाजी राइट हैंड डोमिनेटेड है। यहाँ पे आपको मैं बता दूं, चार ओवर वेन पार्नेल के, तीन ओवर करण शर्मा के, चार ओवर हर्षल के और चार ओवर सिराज के थे। सिराज ने बेहतरीन ट्वेंटी ओवर डाला था, आई थिंक चार या पांच रन दिए थे बस, और विकेट भी निकाला था if I am right Glenn Phillips का। बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करी थी और थ्रू आउट द टूर्नामेंट सत्रह विकेटें हैं, तेरह हर्षल के पास, करण शर्मा, पार्नेल सबने कॉन्ट्रीब्यूट किया है। भाई टीम धाकड़ है, मैं तो हैरान ही होऊंगा अगर मैच हारे तो। बट सामने ना गुजरात है, अगर कोई हरा सकता है तो गुजरात टेबल टॉपर है भाई, है ना। अब ये आप देखो बेंच स्टैट्स है, मैंने दिनेश कार्तिक का नाम बेंच पे रखा है, लेकिन इंपैक्ट तौर पे आना ही है, तो आप देखना खेलेंगे ही लगभग। स्कोरिंग में देखो एक ही थर्टी आया है, but other than that twenty eight twenty two finishing करने आएंगे। Overall full T twenty stats info आप इनके देख सकते हो आईपीएल से जस्ट पहले के, ये आपको आईपीएल से पहले बॉलर्स के फुल टी ट्वेंटी स्टैट्स बताए थे मैंने। अब आप दोस्तों देख रहे हो लास्ट ईयर के इनके हीरोज फाफ विराट ही थे, तब दिनेश बहुत बढ़िया खेले थे, हसरंगा विकेटों में थे, हेजलवुड विकेटों में, बॉलिंग थोड़ी सी चेंजेस चल रहे हैं, अगर ये दोनों में से कोई भी आता है तो इंपॉर्टेंट रहेगा, भले हसरंगा भले ही हेजलवुड आए टीम में। अब गुजरात पिछले मैच में थोड़ा सा शुभमन गिल ने, लेकिन स्टार्ट करते हैं इनकी रिसेंट फॉर्म बिफोर आईपीएल से। इनके लिए एक बड़ी न्यूज है, पहले आप बॉलर्स की फॉर्म देख लो, ये फॉर्म बिफोर द आईपीएल है, लेकिन अभी आपको बता दूं जॉश लिटल जो पिछले कुछ मैचेस में अवेलेबल नहीं थे, आयरलैंड की ड्यूटी पे गए थे, आ गए हैं, तो मुझे लगता है सीधा आज बॉलर आपको खेलते दिखेंगे। और विजय शंकर की फिटनेस लग रही है क्योंकि इन्होंने वार्म अप पे पार्टिसिपेट किया था, तो मैंने दसुन शनाका को निकाला, लिटल को टीम में डाला, विजय शंकर को टीम में डाला, यश दयाल को निकाल के। आप कहानी समझ रहे हो, ओवरसीज प्लेयर गया तो ओवरसीज प्लेयर आया ना, लेकिन एक कहानी समझना, यदि विजय शंकर फिट ना हुए फिर दसुन शनाका और यश दयाल ही कंटिन्यू कर सकते हैं, तो यहां पे आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है, बाकी लाइनअप ऐसे ही रहेगी। अब इनकी स्कोरिंग की बात करते हैं, गुजरात की टीम बहुत बढ़िया खेली है, लास्ट मैच में गिल ने सबकी नैया पार करी, साहा तो गए, ठीक है, लेकिन ओवरऑल साहा भी बढ़िया खेले हैं, पच्चीस चौदह सत्रह तीस चार सैंतालीस चार दस जीरो फोर्टी वन not eighty one. यहाँ वाले दो दिनों में ना चमनप्राश खा के आए थे रिद्धिमान साहा। शुभमन गिल ने पिछले मैच में खाली एक सौ एक, उससे जस्ट पहले ninety four not out, छत्तीस फोर्टी नाइन फिफ्टी सिक्स जीरो पैंतालीस सड़सठ। भैया गुजरात के स्टेडियम पे ये अलग लेवल खेलते हैं, लेकिन ये चिन्ना स्वामी है, यहाँ पे भी तो रन पे ले जा सकते हैं बिल्कुल। साई सुदर्शन जब जब खेले अच्छा खेले हैं, फोर्टी सेवन बीस उन्नीस तिरपन बासठ नवाद बाईस। हार्दिक का फॉर्म कंसर्न रहा है, बीच में कुछ मैच छियासठ फिफ्टी नाइन थर्टी नाइन मारे, लेकिन उसके अलावा थोड़े से फ्लॉप रहे हैं। Miller has been decent, forty one twenty one thirty two forty six forty six. Vijay Shankar भी डिसेंट रहे हैं, उनतीस इक्यावन, सबने थोड़ा थोड़ा परफॉर्मेंस दिया है, ठीक है। स्टार्ट के तीन मैच विजय शंकर ब्रिलियंट थे। तेवतिया साहब फिनिशिंग करते हैं। राशिद खान ये सेवेंटी नाइन not out ना एक्सीलेंट था भाई, नहीं देखा तो देखने वाला था। बाकी इनकी बॉलिंग में जान है राशिद खान, शमी, नूर अहमद। लास्ट मैच में नूर अहमद ना कोटा पूरा नहीं कर पाए थे अगर आपको याद हो तो, बट I think fit है क्योंकि वो बेंगलोर ट्रैवल भी किए हैं टीम के साथ। बेंगलोर में ये मैच है, आए हैं अहमदाबाद से यहाँ पे तो खेलने ही आए होंगे, तो मैंने उनको लाइनअप में भी रखा है और इंपॉर्टेंट भी हैं। यदि अनफिट हुए तो जॉश लिटल सीधा उनकी जगह आ सकते हैं, उस केस में दसुन शनाका विजय शंकर की जगह टीम में बने रहेंगे। अब ये आप देखो, चार ओवर राशिद ने तो करने ही हैं, चार ओवर शमी ने भी करने हैं, मोहित शर्मा भी डाल ही रहे हैं लगभग, नूर अहमद खेलते हैं तो ये भी तीन से चार करेंगे, पिछले मैच में इनको इंजरी हो गई थी, ठीक है। लिटल आएंगे तो ये भी करेंगे, नहीं आएंगे तो यश दयाल करके जाएंगे। एक आधा ओवर इन्होंने मजाक में राहुल तेवतिया से करवा लिया पिछले मैच में, एक्चुअली नूर अहमद को लग गई थी तो इनको एक ओवर करना पड़ा था, ठीक है। ये कहानी रही है, अदरवाइज इनकी पिक्चर क्लियर है। राशिद आपको चार ओवर देंगे, शमी देंगे, मोहित लगभग देंगे, नूर अहमद देंगे, और अगर लिटल खेल रहे हैं वो देंगे, ठीक है। अब हार्दिक पांड्या का मूड है, मूड हुआ तो बॉलिंग कर लेंगे, नहीं मन हुआ तो नहीं करेंगे। एक्चुअली नेहरा जी ने पिछले एक दो मैच पहले बोला था कि हार्दिक को थोड़ा सा इशू आ रहा है बैक में, I think issue था जिस वजह से वो बॉलिंग नहीं किए हैं। अगर ठीक हो जाए, और हार्दिक बताते नहीं है, सीधा मैच में ही पता लगता है भैया बॉलिंग करेंगे कि नहीं। ये कंसर्न हार्दिक के साथ हमेशा रहता है। अगर आप देखोगे current series bench players, Dasun Shanaka का नाम नाइन not out के बावजूद बेंच पर रख दिया है। अभिनव मनोहर विकल्प हैं, अगर चाहे टीम, अगर विजय शंकर फिट नहीं है इनको खिला सकती है। बाकी दोस्तों फुल स्टैट्स इन्फो इनके भी देख सकते हो, ये इनके बॉलर्स के हैं, ये आप देख रहे हो पिछले साल के स्टैट्स इन लोगों के। हार्दिक, गिल, मिलर तब भी लास्ट ईयर बहुत तगड़ा खेले थे। तो ये कहानी हमने देख ली। गिव अवे की कहानी बता देता हूँ, पच्चीस हजार का गिव अवे, जीरो एंट्री, कुछ नहीं देना, बस गिव अवे ज्वाइन करना है। आपको करना क्या है, आपको Kubera App डाउनलोड करनी है। Kubera App का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कर लो। Code-FORECAST है, डाउनलोड करते ही आपको गिव अवे दिख जाएगा, आप ज्वाइन कर लो। फ्री एंट्री है आपकी, पच्चीस हजार का गिव अवे आपके लिए। और यहाँ पे आपके लिए ना डेली बेसिस पे गिव अवे चलते हैं, ठीक है। अब हम मैचअप्स देखेंगे।
बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यही मैचअप गेम बना के जाते हैं। विराट कोहली शमी के आगे पांच बार आउट, अरे वाह बड़ा मैचअप, शमी ने पांच बार आउट किया है, राशिद खान ने दो बार किया है, हार्दिक ने एक बार किया है, तीन बार जोसेफ ने किया वनडे में, तीन बार। लेकिन फाफ देखते हैं, राशिद ने दो बार किंग कोहली को, तीन बार फाफ को किया है, पैंतालीस पे केवल बत्तीस रन। अरे यार राशिद तो थ्रेट है फाफ के लिए। शमी ने भी दो बार किया है, शमी फाफ को भी कर रहे हैं, शमी कोहली को भी कर रहे हैं, लेकिन फाफ ने इनको रन भी लगाए हैं। लिटल ने तीन गेंद में एक बार फाफ को किया है। मोहित शर्मा ने चौदह गेंदों में तीन बार आउट किया इनको, एक्चुअली चौदह गेंदों में टी ट्वेंटी में एक बार किया है, क्योंकि ये एक मैचअप है, ठीक है। ये सेपरेट वनडे में दो विकेटें दिखाई हैं आपको मैंने, तो टी ट्वेंटी में चौदह गेंद में एक बार आउट किया है फाफ को मोहित ने, दो बार वनडे में भी किया है। हार्दिक पांड्या ने इनको वनडे में आउट कर रखा है। मैक्सवेल भी शमी के आगे चार बार आउट है, टी ट्वेंटी में एक बार, वनडे में तीन बार। जॉश लिटल की एक गेंद उसी पे आउट हो गई है यार, लिटल ने इनको भी किया है, इनको भी किया, ध्यान रखना। राशिद ने एक बार किया मैक्सवेल को, मोहित शर्मा ने एक बार किया है, ब्रेसवेल ने एक बार वनडे में शमी को किया, हार्दिक ने एक बार किया टी ट्वेंटी में, जॉश लिटल ने एक बार। ये जॉश लिटल ना, लिटल नाम है लेकिन सबको कहीं ना कहीं तंग किया किंग कोहली को छोड़ के। बाकी आप नॉर्मल मैचअप्स ही देखोगे, दिनेश कार्तिक तीन बार आउट हुए, राशिद क्या गया, अगेन वही यार स्पिन वाला थ्रेट दिनेश कार्तिक को तंग कर रहा है। शमी ने दो बार, अलजारी ने एक बार वनडे में, एकदम नॉर्मल अनुज रावत, महिपाल लोमरोर और अलजारी जोसेफ के आगे आउट। ये सभी मैचअप्स हमने देख लिए हैं, बात कहानी वही है, लिटल का नाम आया, राशिद और शमी का तो हर जगह छाया। बाकी अब हम जीटी के बैटर्स देखते हैं, गुजरात के पहले बल्लेबाज देख लेते हैं। साहा किसके आगे आउट हुए हैं? सिराज ने दो बार तंग किया है, हर्षल ने दो बार तंग किया, हसरंगा ने भी एक बार आउट किया, चलो ठीक है। शुभमन गिल हेजलवुड के आगे एक बार आउट, बड़ा मैचअप। हर्षल के आगे एक बार आउट, दोनों के आगे रना बॉल किया है, यानी उतने ही बॉल में उतने ही रन और एक बार आउट हुए हैं। हसरंगा ने एक बार आउट किया है, ब्रेसवेल ने भी एक बार आउट किया है, तंग तो किया है भैया। लेकिन साई सुदर्शन एक बार हसरंगा के आगे आउट है। हार्दिक के मैचअप्स देखोगे, ये भी हर्षल के आगे दो बार फंसे हैं, तो हर्षल ने इनको, शुभमन गिल को एक बार, साहा को दो बार और हार्दिक को भी दो बार आउट किया है। पार्नल ने एक बार आउट किया है, ब्रेसवेल ने एक बार इनको भी आउट किया है। बाकी नॉर्मल मैचअप है, ठीक है, हार्दिक के। तो ये चार खिलाड़ियों के मैचअप आप एक बार गौर कर सकते हो। बाकी यहाँ पे डेविड मिलर हैं, इनका भी हर्षल के आगे दो बार विकेट, हर्षल ने सबको तंग किया यार। सिराज ने एक बार, मैक्सवेल ने एक बार, लेफ्टी वर्सेस ऑफ स्पिनर का मैचअप है, मैक्सवेल वर्सेस मिलर, हसरंगा के आगे एक बार। राहुल तेवतिया हेजलवुड के आगे आप देख सकते हो एक बार आउट हुए हैं, सिराज के आगे आउट हुए हैं और विजय शंकर हर्षल के आगे आउट हुए हैं। ये हर्षल ने तेवतिया के अलावा सबको तंग किया है दोस्तों। और यदि आपने दोस्तों मेरे को तंग नहीं करना तो जल्दी से चैनल में जुड़ जाओ, हमारे टेलीग्राम के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। टेलीग्राम रिपीट कर रहा हूँ, link video description top comment में। आइए टीम करने चलते हैं दोस्तों, अब टीम करने आ गए। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको सबसे पहले मिलेंगे रिद्धिमान साहा, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, इस ग्राउंड पे शतक भी है, लेकिन सामने बेंगलोर है। क्या बेंगलोर टिकने देगी रिद्धिमान साहा को? देखो चॉइसेस देखोगे तो दिनेश काफी नीचे आ रहे हैं, थोड़ा फिनिशिंग पे ध्यान है। अनुज रावत भी काफी नीचे आ रहे हैं, just for that reason Saha he safe choice बनते हैं, उनको मैंने चूज कर लिया, एटलीस्ट ओपनिंग पे तो हैं।
वेड, फिन एलन, कोना शिखर भरत अभी खेल नहीं रहे। बल्लेबाजी में सबसे पहले आपको मिलेंगे फाफ डुप्लेसी, इन फॉर्म है लेकिन राशिद के आगे थोड़ा सा तंग है, फिर भी फाफ को सिलेक्ट किया इनकी फॉर्म देखते हुए। ग्राउंड भी बहुत अच्छा है इनका रिकॉर्ड, क्योंकि चिन्ना स्वामी में मैच है, यहाँ बल्लेबाज चलते हैं। शुभमन गिल और विराट को भी फॉर द सेम रीजन ले लिया अपनी अपनी टीम के ओपनर। सो अगर आप देखोगे अभी तक हमारे टीम प्रीव्यू आपको चारों ही प्लेयर ओपनर देखने को मिल गए हैं। अब यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन है साई सुदर्शन, वन डाउन आके रेगुलर परफॉर्मेंस दिया है। डेविड मिलर धाकड़ खिलाड़ी, चिन्ना स्वामी का मैदान, किसको नहीं याद कि ये क्या कर सकते हैं चिन्ना स्वामी पे, चौके छक्कों की बरसात कर सकते हैं चिन्ना स्वामी में, ध्यान रखना। और महिपाल लोमरोर है, बढ़िया बल्लेबाज है, लेकिन मेरे पास मिलर और साई सुदर्शन बेहतर विकल्प हैं, ठीक है। तवेतिया साहब है, फिनिशिंग करने आते हैं, मनोहर हैं, खेलते हैं तो नीचे ही आते हैं। सुयश, केदार, उर्विल पटेल, इन सबको मैं नहीं ले रहा हूं। मैं आ गया ऑलराउंडर पे, मैक्सवेल, हार्दिक, ये दोनों तो मुझे चाहिए ही। ऑफ स्पिन भी करते हैं लेकिन मैक्सवेल का मेन काम है बल्लेबाजी, हार्दिक बॉलिंग से श्योरिटी नहीं है कितने ओवर करें, इनका मूड पर डिपेंड करता है सब कुछ। जब मन किया न्यूज़ में नहीं बताते कि भैया मैं फिट हो गया हूँ, मैच में सीधा बताते हैं बॉलिंग करके। तो फिर भी मैं हार्दिक को रखूंगा और इंपॉर्टेंट मानता हूँ यार, कैप्टन है एंड वेरी गुड प्लेयर, ये हमें भी पता है। ब्रेसवेल और हसरंगा, भैया जो भी खेलेगा इन दोनों में लेके चलेंगे यार। ब्रेसवेल खेला तो इनकी ऑफ ब्रेक बॉलिंग क्या काम आएगी, बिल्कुल काम आएगी यार। सामने आपके पास राहुल तेवतिया हैं, साई सुदर्शन अगर खेलते हैं तो एक लेफ्टी बीच में और बैठ गया क्योंकि मिलर तो है ही, तो इनकी बॉलिंग काम आ जाएगी फिर, इसीलिए मैं ले रहा हूँ। यदि फिट हो जाते हैं हसरंगा तो मैं उनको ले लूंगा, ठीक है, अगर वो खेलते हैं तो। विजय शंकर, थोड़ा सा आपको बता दूं, देखो ग्राउंड तगड़ा है, बैटर्स के लिए अच्छा है, बट मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक है। लास्ट मैच भी खेले नहीं थे, अनफिट थे। शबाज अहमद थोड़ी लेफ्ट आर्म स्पिन, थोड़ी बल्लेबाजी। दसुन शनाका यदि खेलते हैं, ग्रेट ऑलराउंडर, श्रीलंका के कप्तान है, मेन काम बल्लेबाजी रहता है इनका, बंदा आ गया और ऑडियंस में तभी तक खेले नहीं है। एक चीज ध्यान रखना, हार्दिक भैया की टीम कंफर्म्ड रैंक वन है, कंफर्म्ड रैंक वन है, दुनिया इधर की उधर हो जाए, जीटी की रैंक वन कंफर्म है, आज के रिजल्ट से कोई फर्क नहीं है। तो यू नेवर नो, आज हार्दिक का भैया मुझे आराम दे दो, राशिद को आराम दे दो, ओडियन स्मिथ को खिला लो, तो ये चेंज कुछ भी हो सकता है। आपको नॉलेज के लिए बता दूं, ओडियन स्मिथ क्वालिटी ऑलराउंडर है, वेस्ट इंडीज के प्लेयर है, तेज चौके छक्के लगाते हैं और मीडियम पेस करते हैं, ठीक है। बाकी राशिद खान बहुत बढ़िया है, हम सबको पता है, ग्रेट बॉलर, बल्ले से भी काम कर सकते हैं। Shami very good fast bowler, important है, विकेट टेकर है। सिराज भी रख सकते हो, बिल्कुल कोई मनाही नहीं है। मोहित शर्मा कुछ ओवर करते हैं, इंपॉर्टेंट और डेथ में भी आ जाते हैं। पार्नेल लेफ्ट आर्म स्विंग है। हर्षल का मैचअप्स में नाम था। नूर अहमद पिछले मैच में पूरे ओवर नहीं कर पाए, लेकिन नूर के वेरिएशंस ऐसे हैं मैं इनके बिना जा नहीं सकता। अगर नूर फिट हो जाते हैं तो मैं रख लूंगा, फिट नहीं हुए तो बहुत सिंपल है, हर्षल और सिराज दोनों को रख लो, हर्षल और सिराज दोनों को रख लो, लेकिन अदरवाइज कहानी देखनी पड़ेगी। अब सिराज हर्षल में देखो यार, हर्षल भैया का मैचअप्स में नाम है, सिराज की फॉर्म कामयाब है और सिराज ने इस मैदान पे विकेटें भी निकाली हैं। सो यहाँ पे मैं कंफ्यूज हूँ, अगर आपको रिस्क लेके जाना है हर्षल है, सेफ जाना है सिराज है। मेरे को आपको पता ही है रिस्क पसंद है, मैंने हर्षल को रख लिया है। आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, हेजलवुड खेलेंगे तो मैं रख लूंगा, इंपॉर्टेंट है। करण शर्मा लेग स्पिनर है, अलजारी के खेलने के थोड़े चांस कम है क्योंकि लिटल आ गए हैं। जॉश लिटल कहाँ छुपे बैठे हैं, नाम लिखा है अनअवेलेबल, अरे भैया किसने लिखा है ये अनअवेलेबल, क्यों लिखा है? वापसी हो चुकी है जॉश लिटल की, अब इनको खिलाते हैं कि नहीं ये देखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बता दिया जीटी की रैंक वन कंफर्म है, ठीक है, वो पॉइंट्स टेबल में नीचे नहीं जा रहे, तो इनको खिलाना हुआ तो इनकी मर्जी है। मेरे को पता क्या लग रहा है इस मैच में शिवम मावी खेलेंगे, क्योंकि जीटी पहुंच तो चुकी है, छह करोड़ में शिवम मावी को बेंच पे तो बैठाना नहीं था, अब टीम की मर्जी है, लेकिन फिलहाल ये सब विकल्प हैं, मैंने फिर भी बताना था आपको बता दिया। अब यहाँ पे दर्शन नलकंदे, आकाशदीप, सिद्धार्थ कौल, रवि श्रीनिवासन, साई किशोर, बहुत बढ़िया स्पिनर है यार, बहुत बढ़िया। लास्ट टाइम खेले भी थे, if I am right final भी खेले थे, ठीक है। और ये टीएनपीएल स्टार्ट है बस अगले मंथ से, हमारी हर मैच में टीम में रहेंगे, किसी में नहीं छोड़ने वाले, हम इतने अच्छे हैं। सो ये सब ऑप्शंस हैं यार, लेकिन हमारी सीधी सी बात है यार, नॉर्मल सी पिक है हमारी फाइनल, हर्षल पटेल मैचअप देखते हुए, साथ में नूर अहमद, ठीक है। अगर आपको सिराज लेना है तो आप ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है, स्पेशली अगर गुजरात की बाद में बोलेंगे सिराज को इस टीम में डायरेक्ट ही रख लेना, ठीक है। अब ये मेरा कॉम्बिनेशन बन गया, best CVC candidate Virat, Faf, Hardik Pandya, बल्लेबाजों का ग्राउंड है, शुभमन गिल भी ऑप्शन है, लेकिन राशिद खान की यहाँ पे लेग स्पिन काफी बढ़िया काम आ सकती है, भले ही ग्राउंड में थोड़ी प्रॉब्लम है बॉलर्स के लिए, लेकिन इनके मैचअप तगड़े हैं और राशिद की बल्लेबाजी का भी हल्का सा स्कोप है, कुछ नहीं बता के रन लगा दे। लेकिन मैंने दोस्तों क्या किया यार, सीवीसी का बहुत सोच विचार किया, बहुत ज्यादा सोच विचार करके वाइस कैप्टनसी दी है हार्दिक को। यार कैप्टनसी कोहली फाफ पे देखो फॉर्म वाइज तो बनते हैं फाफ डुप्लेसी, और फॉर्म को ही देखते हुए मैंने फॉर्म रेगुलर कंसिस्टेंट देखते हुए फाफ को किया है कैप्टन, वाइस कैप्टनसी हार्दिक, दोनों टीम के कप्तानों को किया है। लेकिन एक कंसर्न है इनका बहुत बड़ा राशिद के आगे मैचअप, बहुत बड़ा, तो ये चीज देख के चलना। मेरा फाइनल टीम में चेंज हो सकता है, पूरा पूरा स्कोप है, क्योंकि जीटी भी अपनी टीम में चेंजेस कर सकती है। मैंने आपको सीवीसी बता दी है, फाफ और हार्दिक। लेकिन दोस्तों अगर आपने चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन रखें, क्योंकि टेलीग्राम पे आता है फाइनल अपडेट। अगली वीडियो में मिलेंगे, नहीं होना लेट।